Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज की वीडियो का टॉपिक है weekly current affairs, जिसमें हम करेंगे April महीने के सेकेंड वीक के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड, यहाँ पर मैंने सभी क्वेश्चन बिल्कुल सिलेक्टेड लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रही हैं तो ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्प करेगी। तो चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। Who has become the president of Serbia? Serbia के अभी हाल ही में राष्ट्रपति कौन बने हैं? Right answer is Alexander Vucic. तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा, अलेक्जेंडर वुसिक ये सर्बिया के अभी हाल ही में प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं और ये सेकेंड टाइम अपॉइंट हुए हैं यहाँ के प्रेसिडेंट। सर्बिया यूरोप कॉन्टिनेंट में लोकेटेड एक कंट्री है जिसकी कैपिटल है बेलग्रेड और करेंसी है Serbian dinar. Next question is, an advisory committee has been constituted by the central government for Semicon India. Who will be the chairman of this committee? देखिए, एक एडवाइजरी कमेटी है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा गठित की गई है। इस कमेटी के चेयरमैन कौन बनाए गए हैं? Right answer is Ashwini Vaishnaw, जो कि यूनियन मिनिस्टर हैं रेलवे एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के, तो उन, उन्हें इस कमेटी के चेयरमैन के लिए अपॉइंट किया गया है। The Semicon India program will be set up with an aim to strengthen the country's semiconductor and manufacturing ecosystem. According to the Billionaires List 2022 released by Forbes, who became the richest person in the world? देखिए, फोर्ब्स, अ, एक लिस्ट जारी करता है बिलियनियर्स की। अभी हाल ही में एक लिस्ट जारी की गई और इस लिस्ट के अकॉर्डिंग रिचेस्ट पर्सन कौन है दुनिया में? Answer is Elon Musk. Tesla के ये ऑनर है, यूनाइटेड स्टेट्स से बिलोंग करते हैं, तो ये इस सूची में नंबर फर्स्ट पोजीशन पे हैं। सेकेंड नंबर पे हैं जेफ बेजोस, अमेजॉन के ऑनर, एंड थर्ड नंबर पे हैं बर्नार्ड अर्नॉल्ट एंड फैमिली। अगला क्वेश्चन है, when is world health day 2022 celebrated? विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? फ्रेंड, हर साल 7 April को वर्ल्ड हेल्थ डे सेलिब्रेट किया जाता है। इसका मेन पर्पस होता है, देखिए, to make people around the world aware of their physical, mental and social health. बात करते हैं देखिए थीम, क्योंकि थीम इंपॉर्टेंट होती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसकी थीम ध्यान रखेंगे और प्लेनेट और हेल्थ इस बार की थीम रही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who will be honoured with the prestigious thirtieth Saraswati Samman 2021 for the collection of poems मैं तो यहाँ हूँ बाय के के बिरला फाउंडेशन। देखिए, इनके कलेक्शन ऑफ पोएम्स है, इसका टाइटल है मैं तो यहाँ हूँ। इसके लिए उनको थर्टी सरस्वती सम्मान 2021 से सम्मानित किया जाएगा और इनका नाम हमें बताना है। The right answer is Ramdarsh Mishra is the right answer.
सरस्वती सम्मान की शुरुआत 1991 में हुई। It is one of the most prestigious literary award in the country. It is given every year to an outstanding literary work written by an Indian citizen in any Indian languages and published within the last 10 years. तो पिछले 10 वर्षों में जो भी उन्होंने उनका पब्लिश किया गया है, किसी भी इंडियन लैंग्वेज में उन्होंने जो भी लिखा हुआ होगा, उस वर्क के लिए उनको सरस्वती सम्मान दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, who has become the new MD and CEO of Development Credit Bank. तो फ्रेंड, डेवलपमेंट जो क्रेडिट बैंक है ना, हाल ही में इसके एमडी और सीईओ कौन बने हैं? Answer is Murali Natarajan is the right answer. Friend, Murali Natarajan appoint किए गए हैं डेवलपमेंट क्रेडिट बैंक के एमडी सीईओ, जिसके एस्टेब्लिशमेंट हुई 1930 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है। अगला क्वेश्चन है, joint special forces exercise Bakloh 2022 has been organised between India and which countries army. Friend, Bharat और किस देश की आर्मी के बीच में बकलो 2022 एक्सरसाइज का आयोजन किया गया है? तो दूसरी कंट्री जो है उसका नाम है किर्गिस्तान। तो ध्यान रखेंगे इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में ये एक्सरसाइज हुई है और ये इसका नाइन्थ एडिशन है, ये भी हमें ध्यान रखना है। बात करते हैं एक्सरसाइज हुई कहाँ पे है, तो this exercise has been held at special forces training school Bakloh, जो कि है हिमाचल प्रदेश में। तो यहाँ पे एक्सरसाइज हुई, कहाँ हुई ये तो हमें पता चल गया। एडिशन कौन सा है, तो नाइन्थ, और किस किस के बीच में हुई है, तो इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में। अगला क्वेश्चन है, who has won prestigious O Henry award 2022? Right answer is Amar Mitra. Friend, O Henry जो अवार्ड है हाल ही में इसे अमर मित्र को सम्मानित किया गया है। इनकी शॉर्ट फिक्शन स्टोरी है जिसका नाम है, आपको ये नाम ध्यान रखना है, गांग बुरो। तो गांग बुरो शॉर्ट फिक्शन स्टोरी के लिए इनको ये पुरस्कार दिया गया है। The prestigious O Henry Prize was established in 1990 in the memory of noted author William Sydney Porter. तो इनकी मेमोरी में ये जो प्राइज़ है वो हर साल दिया जाता है। 1919 से ये जो प्राइज़ है वो दिया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, in which state Chithirai Mahotsav has started? Right answer is Tamil Nadu. तो फ्रेंड, जो चिथिरई महोत्सव है ये तमिलनाडु राज्य में शुरू हुआ है, तो आपको ये बस इतना ध्यान रखना है। Who is the author of the book जिसका टाइटल है decoding Indian babudom?
बात करते हैं इस बुक को लिखा किसने है, तो देखिए इस बुक के ऑथर ध्यान रखेंगे अश्विनी श्रीवास्तव के द्वारा ये जो बुक है वो लिखी गई है, जिसका टाइटल है decoding Indian babudom. Next question पे बढ़ते हैं। Which state government has started Udyam Kranti Yojana to provide employment to the youth? तो कौन से राज्य की सरकार ने युवाओं को रोजगार प्रदान करने के लिए उद्यम क्रांति योजना को शुरू किया है? राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे Madhya Pradesh is the correct answer. इस स्कीम के तहत वन लाख से फिफ्टी लाख का जो लोन है वो यूथ जो भी हैं उनको प्रोवाइड किया जाएगा ताकि वो आ, कोई काम अपना शुरू कर सकते हैं या उनके स्वरोजगार के लिए, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए उनको ये लोन दिया जाएगा। इस योजना के under the Madhya Pradesh government will also give bank guarantee and three percent interest subsidy to the youth. तो याद रखिएगा ये योजना शुरू करी है मध्य प्रदेश की सरकार ने। अगला क्वेश्चन है which state government has set up India's first dairy cooperative bank Nandini Ksheera Samriddhi Sahakari bank to provide financial strength to milk producers. तो जितने भी देखिए मिल्क प्रोड्यूसर्स हैं उनको वित्तीय मजबूती प्रदान करने के लिए नंदिनी क्षीरा समृद्धि सहकारी बैंक को किस राज्य की सरकार ने शुरू किया है? Karnataka is the right answer. तो कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर बसवराज बोम्मई के द्वारा इसको शुरू किया गया है। The establishment of this bank will give a further boost to the dairy industry. तो इससे क्या होगा, देखिए जो डेयरी उद्योग है उसको बढ़ावा मिलेगा और जो फार्मर्स हैं ना उनका रेवेन्यू भी यहाँ से इंक्रीज होगा। अगला क्वेश्चन है who has started the anti human trafficking cell to raise awareness among women and girls. Friend, महिलाओं और लड़कियों के बीच जागरूकता बढ़ाने के लिए एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सेल को किसने शुरू किया है? Right answer is National Commission for Women, NCW के द्वारा इसे शुरू किया गया है। देखिए एनसीडब्ल्यू एक स्टैच्यूटरी बॉडी है जो कि इंडियन पार्लियामेंट के द्वारा कॉन्स्टिट्यूट की गई under an act passed in 1990। तो इसकी स्टेबलाइजमेंट हुई थी thirty one, thirty first January nineteen ninety two को और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है हमारा in which state the biggest nature festival of tribal society Sarhul. तो फेस्टिवल का नाम है सरहुल, ये कौन से राज्य में मनाया गया? Right answer is Jharkhand is the correct answer. तो फ्रेंड ये जो फेस्टिवल है वो झारखंड राज्य में सेलिब्रेट किया जाता है। The biggest nature festival of tribal society Sarhul has been celebrated in Jharkhand. The festival is celebrated by tribal community as part of the local Sarna religion in the state of Jharkhand. तो ये जो त्यौहार है झारखंड राज्य में जो स्थानीय सरना धर्म के हिस्से के रूप में जो ट्राइबल वहाँ की कम्युनिटी है उनके द्वारा मनाए जाने वाला ये फेस्टिवल है। अगला क्वेश्चन है, which university has top in the Q S world university ranking 2022? Answer क्या हो जाएगा? देखिए मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो कि यूएसए में है, इसने रैंकिंग में फर्स्ट प्लेस हासिल करी है। सेकंड पे है इंग्लैंड के ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और थर्ड पे देखिए स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी जो कि कैलिफोर्निया में है और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी। ठीक है, तो ये हमें ध्यान रखना है। और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी कहाँ पे है? तो ये इंग्लैंड में है। अगला क्वेश्चन है, which anniversary of Pradhan Mantri Mudra Yojana has been celebrated on eight April 2022? Right answer is seventh. तो फ्रेंड 8 April को जो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना है इसकी सातवीं एनिवर्सरी मनाई गई है। इस योजना की बात करते हैं तो एट इस योजना की शुरुआत हुई थी एट April 2015 को और किसने शुरू किया था? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इसे शुरू किया था। अब तक इस योजना के तहत 34.42 करोड़ से ज़्यादा जो है वो लोन अकाउंट्स खोले जा चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where will the India's tallest 24 storey medical tower be built? ये भारत का देखिए सबसे ऊंचा मेडिकल टावर है और ये कहाँ पे बनेगा? तो ये जयपुर के सवाई मानसिंह हॉस्पिटल में इसको कंस्ट्रक्ट या इसको बनाया जाएगा। It has been inaugurated by Rajasthan chief minister Ashok Gehlot. The medical tower is being constructed by Jaipur development authority. तो ये 24 स्टोरी है, यानी इसमें 24 मंजिला है और ये मेडिकल टावर जयपुर के सवाई मानसिंह हॉस्पिटल में बनाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, who has presided over the India education summit 2022? Right answer हो जाएगा फ्रेंड धर्मेंद्र प्रधान। तो धर्मेंद्र प्रधान जो हैं वो एजुकेशन एंड स्किल डेवलपमेंट के यूनियन मिनिस्टर हैं। इन्होंने इंडिया एजुकेशन समिट 2022 की अध्यक्षता की है। This summit is a dialogue forum जिसको ऑर्गेनाइज किया गया गूगल और इंडियन एक्सप्रेस के द्वारा। India education summit 2022 will include work related to technology in government education, personal education and keeping children safe. Next question है, who will be given the Sant Namdev national award 2021? Sant Namdev national पुरस्कार किसे दिया जाएगा? The right answer is Satyapal Malik is the correct answer. तो इन्हें ये जो प्राइज़ है वो दिया जाएगा। Who is the author of the book named the Maverick Effect? ये जो बुक है जिसका टाइटल है द मेवरिक इफेक्ट, ये बुक किसने लिखी है? तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, हरीश मेहता ने ये जो बुक है वो लिखी है।
अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Who has become the new chairman of Union Public Service Commission? Friend, संघ लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा doctor Manoj Soni is the right answer. Union Public Service Commission की स्थापना फर्स्ट अक्टूबर 1926 को हुई। इसका हेडक्वार्टर ध्यान रखिएगा फ्रेंड, इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। और डॉक्टर मनोज सोनी जो हैं ये प्रदीप कुमार जोशी का स्थान लेंगे इस पद के लिए। अगला क्वेश्चन है who has launched a scheme जिसका नाम है Avsar to encourage the talent of women artisans and craftsmen. तो ये योजना है जिसका नाम है अवसर। इस स्कीम को शुरू किया है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने इसको शुरू किया है। इसका मेन देखिए ऑब्जेक्टिव यही है कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना आ, महिलाओं के लिए जो आर्टिशंस हैं उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना जहाँ पे वो आ, जो उनकी आ, एक तरीके से जो भी वो प्रोड्यूस करते हैं उसको बढ़ावा देने के लिए उनको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर दिया गया एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has won the World Press Photo of the year 2022 award? Answer is Amber Bracken, जिनको World Press Photo of the year 2020 का पुरस्कार दिया गया है। ये कैनेडियन फोटोग्राफर हैं और इन्होंने एक फ़ोटो क्लिक करी जिसका टाइटल है Kamloops residential school. The award is presented to photographers for the best single exposure photographs that have contributed to the past year of visual journalism. तो ये जो पुरस्कार है देखिए ये जर्नलिज्म को एक जो विजुअल जर्नलिज्म है कि लास्ट पास्ट ईयर्स में जो भी विजुअल जर्नलिज्म रहा है उसमें योगदान देने के लिए जो भी सर्वश्रेष्ठ फोटो होती है उसको ये अवार्ड दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है when is World Homeopathy Day 2022 celebrated? Answer is tenth of April. तो टेंथ ऑफ April को वर्ल्ड होम्योपैथी डे सेलिब्रेट होता है। देखिए होम्योपैथी डे जो है ना, जो फाउंडर ऑफ होम्योपैथी है doctor Christian Friedrich Samuel Hahnemann, इनकी बर्थ एनिवर्सरी के दिन इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है और इसकी थीम ध्यान रखेंगे homeopathy people's choice for wellness. अगला क्वेश्चन है who has won the title of eleventh D G C ladies open amateur golf championship 2022? तो फ्रेंड इलेवेंथ नंबर का ये जो चैम्पियनशिप का खिताब है ये किसने जीता है? The answer is Riya Jedon, जो कि थर्टीन ईयर ओल्ड है। इन्होंने इस चैम्पियनशिप को जीता है और इन्होंने अपनी एल्डर सिस्टर लावण्या जेडन को इसमें डिफीट किया है। ये कहाँ पे हुआ? तो ये न्यू दिल्ली में हुई थी चैम्पियनशिप और इसका इलेवेंथ एडिशन हुआ।
अगला क्वेश्चन है, who has constituted the A V G C promotion task force to promote the field of A V G C in India. A V G C का मतलब होता है animation, visual effects, gaming and comics. तो इसको बढ़ावा देने के लिए इसका गठ, ये जो टास्क फोर्स है इसका गठन किसने किया है? आंसर हो जाएगा ministry of information and broadcasting. इनके द्वारा इसको, इस टास्क फोर्स का गठन किया गया है। और देखिए इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर कौन है ये भी हमें पता होना चाहिए, अनुराग सिंह ठाकुर। तो इनका नाम भी आप लोग ना ध्यान रखिएगा। Which country has successfully tested the new satellite जिसका नेम है गेफोन 303 फॉर अर्थ ऑब्जर्वेशन। तो ये जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया है चाइना कंट्री के द्वारा, इसका परीक्षण किया गया है। इसके लिए देखिए लॉन्ग मार्च 4 सी रॉकेट यूज़ किया गया और कहाँ से इसे लॉन्च किया है गया है तो ये भी हमें ध्यान रखना है। आंसर हो जाएगा देखिए यहाँ पे जिक्वान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से इसे लॉन्च किया गया है। This satellite will capture images to help China defend its maritime interest. Next is which two player have won gold medal for the first time for India in the mixed double match of World Double Squash Championship 2022? Right answer is Deepika Pallikal and Saurav Ghosal. इन्होंने मिक्स डबल में गोल्ड मेडल जीता है। Which scheme has been launched by the central government for the recruitment of young youth in the Indian armies for 3 to 5 years? यानी भारतीय सेना में 3 से 5 साल की भर्ती के लिए केंद्र सरकार ने किस योजना को शुरू किया है? Answer is Agnipath recruitment board या अग्निपथ भर्ती प्रवेश। तो इस योजना को शुरू किया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने। इसमें देखिए भारतीय सेनाओं में जो यूथ है उनकी 3 से 5 साल की भर्ती इसमें शुरू की जाएगी। Who has launched International Air Connectivity Scheme to promote air connectivity with selected international destination? ये जो स्कीम है इसे मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने शुरू किया है। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्वेश्चन है देखिए, who has won the title of Formula One race Australian Grand Prix 2022? Right answer is Charles Leclerc. ये फरारी के रेसर है और मोनाको से, मोनाको कंट्री से बिलोंग करते हैं। इन्होंने ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स का टाइटल जीता है और इसकी जो वेन्यू कहाँ पे हुआ था ये मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में हुआ। Who has become the new prime minister of Pakistan? हाल ही में देखिए पाकिस्तान में नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं जिनका नाम है Shahbaz Sharif is the right answer. ये पाकिस्तान के ट्वेंटी थर्ड नंबर के प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किए गए हैं क्योंकि रिसेंटली देखिए पाकिस्तान में अभी नो कॉन्फिडेंस वोट कराए गए थे जिसमें इमरान खान की जो गवर्नमेंट है उन्होंने इतने वोट हासिल नहीं कर पाए, उनके पाकि उनकी जो आ, सरकार है वो सारी के सारी को क्या करना पड़ा, रिज़ाइन करना पड़ा। तो पाकिस्तान ने ध्यान रखेंगे इमरान खान को रिप्लेस किया। Who has chaired the twentieth meeting of the National Tiger Conservation Authority? Right answer is Bhupendra Yadav, जो कि environment and forest union minister हैं और राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की बीसवीं बैठक की अध्यक्षता इनके द्वारा की गई। इस मीटिंग में देखिए जो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी है has released the forest fire audit protocol for tiger reserves. Next is when is the National Safe Motherhood Day 2022 celebrated? Right answer is eleventh of April. तो राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस 11 April को सेलिब्रेट किया जाता है। थीम है इसकी remain at home and amid corona virus, protect mother and infant safe from corona virus. Question है अगला, where did the DRDO and the Indian Army successfully test fired a new variant of Pinaka M K one enhanced rocket system? तो फ्रेंड डीआरडीओ और इंडियन आर्मी ने कहाँ पर Pinaka M K one enhanced rocket system का परीक्षण किया है? आंसर हो जाएगा Pokhran, Rajasthan is the correct answer. DRDO की बात करते हैं तो देखिए इसकी फुल फॉर्म है defence research and development organisation. इसकी शुरुआत 1958 में हुई, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और प्रेसिडेंट हैं जी सतीश रेड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has launched the India alumni portal for foreign students who have studied in India through other means including scholarship? तो छात्रवृत्ति सहित अन्य माध्यमों से भारत में जो विदेशी छात्र पढ़ रहे हैं उनके लिए इंडिया एलुमनी पोर्टल को किसने लॉन्च किया है? आंसर इज मीनाक्षी लेखी, जो कि minister of state for culture हैं और इन्होंने इस पोर्टल को लॉन्च किया है। इस पोर्टल के थ्रू देखिए जो फॉरेन स्टूडेंट है जो इंडिया में स्टडी कर रही हैं वो रिकनेक्ट कर पाएंगे and can be added as a local resource management और लोकल लियासन ऑफिसर। तो इस पोर्टल से वो यहाँ पर मतलब क्या है कि वो हेल्प ले सकते हैं। देखिए अगर उन्हें कोई भी प्रॉब्लम है तो वो इस पोर्टल के थ्रू मदद ले सकते हैं। Which state has topped in the State Energy and Climate Index Cycle 1 2022 released by the NITI Aayog? इस अगर हम बात करते हैं इस इंडेक्स में तो टॉप किया है गुजरात स्टेट ने इस इंडेक्स में टॉप किया है। तो लार्ज स्टेट की बात करते हैं, जो बड़ी स्टेट्स हैं उसमें गुजरात ने टॉप किया, सेकंड पे केरल है और थर्ड पे पंजाब है। वहीं अगर हम बात करते हैं स्मॉलर स्टेट की कैटेगरी में तो गोवा ने टॉप किया, उसके बाद त्रिपुरा है एंड then Manipur.
Who has inaugurated the Seema Darshan Seema tourism scheme और सीमा दर्शन प्रोजेक्ट? तो ये जो योजना है इसे किसने शुरू किया है? होम मिनिस्टर अमित शाह के द्वारा इस परियोजना का उद्घाटन किया गया। The Chief Minister of which state has launched 1064 anti-corruption mobile application to register complaint related to corruption directly with the official? इस मोबाइल एप्लीकेशन को उत्तराखंड की सरकार ने शुरू किया है। इसमें देखिए आप क्या कर सकते हैं, कोई भी देखिए करप्शन से रिलेटेड कोई भी आपकी कंप्लेन है तो वो अपने ऑफिशियल यानी अधिकारियों के पास अब सीधे जो है वो इस एप्लीकेशन के थ्रू दर्ज करा सकती हैं। तो ये जो मोबाइल एप्लीकेशन है इसे विजिलेंस डिपार्टमेंट उत्तराखंड ने डेवलप किया है। How many gold medal has India won in Thailand Open Boxing Tournament 2022? हाल ही में देखिए जो थाईलैंड में ओपन बॉक्सिंग टूर्नामेंट हुआ इसमें भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो आपको याद होगा कि इसमें भारत ने तीन गोल्ड मेडल जीते और किस किस ने जीते हैं तो आप देख सकते हैं गोविंद साहनी 48 केजी कैटेगरी, अनंत प्रहलाद चोपड़े 54 केजी कैटेगरी और सुमित 75 केजी कैटेगरी। तो देखिए गोल्ड कितने जीते हैं? तीन गोल्ड जीते हैं। वहीं अगर हम सिल्वर की बात करते हैं तो चार सिल्वर मेडल जीते और अगर ब्रॉन्ज मेडल पूछे जाएंगे तो तीन ही ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। इसका जो आयोजन है वो कहाँ पे किया गया था फ्रेंड? इसका आयोजन किया गया था थाईलैंड में। अगला क्वेश्चन है हमारा, which player has won the ICC player of the month और किस मंथ की बात हो रही है? March 2022। तो फ्रेंड March महीने में ICC player of the month का जो टाइटल है वो किसके द्वारा जीता गया है? तो आपका आंसर होगा देखिए बाबर आजम पाकिस्तान के प्लेयर हैं, इन्होंने मेंस कैटेगरी में जीता। रेचल हाइनेस जो कि ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर हैं, इन्होंने जीता है ये वुमेंस कैटेगरी में। तो आपका जो आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी रहेगा। आईसीसी की बात आती है तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल इसकी फुल फॉर्म है। इसकी शुरुआत हुई 15 जून 1909। हेडक्वार्टर है इसका दुबई यूएई में। प्रेसिडेंट है ग्रेग बार्कले और इसकी सीईओ कौन है? जियोफ एलार्डिस। अगला क्वेश्चन है, which institute scientist have successfully test fired the indigenously developed helicopter launch anti tank guided missile जिसका नेम है हेलिना। तो इसका जो सफल परीक्षण है ये किसने किया है? Answer is DRDO, Indian Army and Indian Air Force. तो आपका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। तो इन तीनों के द्वारा जो है वो इसका परीक्षण किया गया। The flight test has been done from an advance light helicopter in the Pokhran desert range. तो कहाँ पे किया गया इसका परीक्षण? पोखरण में किया गया है। जो हेलिना है ना, ये one of the most advanced anti tank weapon है पूरी दुनिया में और इसकी जो मैक्सिमम रेंज है वो सेवन किलोमीटर है।
अगला क्वेश्चन है, who has become the new state president of Uttarakhand Congress? Answer is Karan Mahara. तो ये उत्तराखंड कांग्रेस के नए अध्यक्ष बने हैं। When is International Day of Human Space Flight 2022 celebrated? Answer is twelfth of April. तो हर साल जो है 12 April को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। Which institute has released a report जिसका टाइटल है expanding heat resilience to increase environmental awareness. तो एनवायरमेंटल यानी पर्यावरण जागरूकता बढ़ाने के लिए इस रिपोर्ट को किसने जारी किया है? आंसर हो जाएगा नेचुरल रिसोर्सेज डिफेंस काउंसिल ने इस रिपोर्ट को जारी किया है। Who has been honoured with the India's highest literary award fifty sixth Jnanpith award? देखिए 56 नंबर का जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है इससे किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा नीलमणि फूकन। तो असम के chief minister doctor Himanta Biswa Sarma ने 2021 के लिए जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो नीलमणि फूकन से सम्मानित किया गया है। और अगर आप लोगों से 2022 का पूछने लगे तो वो भी आप लोग ध्यान रखेंगे, दामोदर माउजो, दामोदर माउजो इनको 2022 के लिए यानी इनको 57th नंबर का जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो दिया गया। Which country will host ICC men's T twenty world cup 2024? भाई 2024 में जो ICC men's T twenty world cup होगा इसकी मेज़बानी कौन सा देश करेगा? आपका आंसर होगा अमेरिका और वेस्ट इंडीज़। तो आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। तो दोनों कंट्रीज़ में ये जो गेम है वो कराए जाएंगे। Researchers of which institute have developed India's first indigenous polycentric artificial knee जिसका नाम रखा गया है कदम। तो इसको डेवलप किसने किया है? इसे आईआईटी मद्रास के जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने इसको डेवलप किया है। इसका लक्ष्य देखो ये है कि विकलांग जो विकलांग लोग हैं उनको बेहतर ज़िंदगी देना, तो उसी उद्देश्य के साथ इस आर्टिफिशियल नी को डेवलप किया गया। Who inaugurated the scientific conference Homeopathy People's Choice for Wellness on the occasion of World Homeopathy Day? तो देखिए वर्ल्ड होम्योपैथी दिन के अवसर पर ये जो ओकेज़न है homeopathy people's choice for wellness, इस कॉन्फ्रेंस को किसने इनॉग्रेट किया? तो आपका आंसर रहेगा सर्बानंदा सोनोवाल, जो कि आयुष मिनिस्टर और वाटरवे मिनिस्टर हैं, इनके द्वारा इस कॉन्फ्रेंस को इनॉग्रेट किया गया।
और ये कॉन्फ्रेंस ध्यान रखेंगे नई दिल्ली में हुई। Who will be honoured with the Dinanath Mangeshkar award 2022 for the first time? तो पहली बार दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? The right answer is prime minister Narendra Modi ji को इस, इससे सम्मानित किया गया। ये इसका पहला ही एडिशन है, तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इस पुरस्कार की स्थापना लता मंगेशकर जी की याद में या आपके लिए मेमोरी में इसकी स्थापना की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए हमारा, who has become the new chief coordinator in India G twenty? तो भारत के जी ट्वेंटी में जो नए मुख्य समन्वयक होंगे उनका नेम है हर्षवर्धन श्रृंगला। जी ट्वेंटी की बात करें, इसे कहते हैं ग्रुप ऑफ ट्वेंटी। इसमें देखिए नाइनटीन कंट्रीज और एक यूरोपियन यूनियन है। इसके स्टेबलाइजमेंट हुई ट्वेंटी सिक्स सितंबर नाइनटीन नाइन्टी नाइन को। इंडिया इसका पार्ट है और जो पहला जी ट्वेंटी का समिट हुआ था वो टू थाउजेंड एट में हुआ था अमेरिका में। India's first made in India aircraft Dornier two two eight has made its first commercial flight. इसने अपनी पहली कमर्शियल उड़ान भरी है और इसे किसने बनाया है? तो आपका सही आंसर देखिए हो जाएगा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा इसको बिल्टअप किया गया। According to the report released by Airports Council International, which has been the busiest airport, यानी सबसे व्यस्त हवाई अड्डा कौन सा रहा है 2021 में? सही आंसर है Hartsfield Jackson Atlanta International Airport, जो कि है अटलांटा जॉर्जिया में। यह कंट्री अगर हम बात करते हैं तो ये यूएसए में है। ये सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट रहा है इस रिपोर्ट के according. When is Siachen Day 2022 celebrated? The right answer is thirteenth of April. तो तेरह April को फ्रेंड्स सियाचिन डे सेलिब्रेट करती हैं। ये दिन देखिए, इस दिन एक ऑपरेशन चलाया गया था, ऑपरेशन मेघदूत इंडियन आर्मी के द्वारा। और इंडियन आर्मी ने जो इसमें साहस का, मतलब इसमें अपनी करेज, उसमें अपना साहस दिखाया है, उसकी मेमोरी में ही सेलिब्रेट किया जाता है दिन। Siachen glacier, it is the highest battlefield on earth where the Indian Army destroyed the plan of Pakistan by running Operation Meghdoot on this day in the year 1984. तो 1984 में इस दिन पे ऑपरेशन मेघदूत चलाया गया था, जिसमें इंडियन आर्मी ने पाकिस्तान के जो प्लान रहे थे, कब्जा करने वाले जो प्लान थे कि इस एरिया को हम कब्जा कर लेंगे, उन सभी प्लान को डिस्ट्रॉय कर दिया था। अगला क्वेश्चन है, in which Indian paramilitary force Dhruv advanced light helicopter mark three of Hindustan Aeronautics Limited has been inducted. इसको कहाँ शामिल किया गया? तो इसे इंडियन कोस्ट गार्ड में शामिल किया गया है। इंडियन कोस्ट गार्ड के स्टेब्लिशमेंट हुई eighteen of August 1978। Indian coast guard day celebrate किया जाता है फर्स्ट ऑफ फरवरी को। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके डायरेक्टर जनरल हैं B S Pathania.
Where will the Commonwealth Games 2026 be held? 2026 में जो कॉमनवेल्थ गेम होंगे ये विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में खेले जाएंगे। टोटल 16 टीम्स जो हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करेंगी। Who has won the E Y Entrepreneur of the Year 2021 award? ये जो पुरस्कार है वो फाल्गुनी नायर ने जीता है, जो कि नायका कंपनी की सीईओ है और एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2021 का ये जो अवार्ड है वो इन्होंने जीता। Which city of India has been named as a tree city of the world 2021 by the United Nations Food and Agriculture Organization and Arbor Day Foundation to maintain urban greenery? तो tree city of the world 2021 के लिए जो चुनी गई है सिटी वो है मुंबई। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा मुंबई। मुंबई जो है देखिए वो सेकंड सिटी बनी है आफ्टर हैदराबाद, जिसको tree city of the world का टाइटल दिया गया है। तो पहला शहर ध्यान रखेंगे हैदराबाद है, जिसने लगातार दो साल ये जो खिताब है वो जीता है। Which city will host the National Delphic Games for Arts and Cultures in the year 2023? इन ये जो गेम्स हैं इसकी मेज़बानी कौन सा देश करेगा? India. Who has become the new head coach of Australia men's cricket team? Right answer is Andrew McDonald, जो कि ऑस्ट्रेलिया की मेंस टीम के मुख्य कोच बन गए हैं। अगला क्वेश्चन है who has won the title of F I H women's women's junior hockey world cup 2021? तो इस बार ये जो टाइटल है वो किसने जीता है? नीदरलैंड ने जीता है। Who has become the chairman of National Commission for Minorities? हाल ही में राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष बने हैं Iqbal Singh Lalpura. Where has India's first community museum inaugurated to preserve cultural heritage? तो देखिए जो हमारी सांस्कृतिक विरासत है उसको संरक्षित करने के लिए भारत का जो पहला कम्युनिटी म्यूजियम है ना, इसे कहाँ पर इसका उद्घाटन किया गया है? The right answer is Leh Ladakh. Which player has won the prestigious Reykjavik Open chess tournament title? Right answer हो जाएगा आर प्रज्ञानंद। तो आर प्रज्ञानंद ने जो टाइटल है वो डी जीता है। इसमें उन्होंने डी गुकेश को डिफीट किया है इस टूर्नामेंट में। When is World Chagas Disease Day 2022 celebrated? ये जो दिवस है फ्रेंड ये फोर्टीन ऑफ April को सेलिब्रेट होता है। तो जो चगास डिसीज़ है उसके बारे में लोगों को जागरूक किया जाता है इस दिन के तहत।
Where will the first Khelo India National Rankings Women Archery Championship be organised in India? तो 2022 में जो Khelo India national ranking women archery championship होगी, इसका आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो देखिए इंडिया में तो किया जाएगा और इंडिया में भी झारखंड के जमशेदपुर सिटी में इसका आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become the new brand ambassador of Havells India consumer good brand, और ब्रांड का नाम क्या है? लॉयड। तो इस ब्रांड के हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर बने हैं Sourav Ganguly. Who was honoured with the International Gandhi Award for Leprosy 2021? तो कुष्ठ रोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? Answer is doctor Bhushan Kumar and Leprosy Yagya Trust जो कि गुजरात में है, इन दोनों को ये जो सम्मान है वो दिया गया है। Who has launched the Utsav portal to promote various tourist area of India as a popular tourist destination across the world? तो दुनिया भर में भारत के अलग-अलग जो, अ, टूरिस्ट एरियाज हैं उनको प्रमोट करने के लिए उत्सव पोर्टल को लॉन्च किसने किया है? Answer is जी किशन रेड्डी, जो कि टूरिज्म कल्चर मिनिस्टर है, इनके द्वारा इस पोर्टल को लॉन्च किया गया। आज का लास्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए बुक है हियर योरसेल्फ, और इस बुक को किसके द्वारा लिखा गया है? तो फ्रेंड ये बुक लिखी है प्रेम रावत ने। तो फ्रेंड ये थी आज की हमारी क्लास जिसमें हमने पूरे वीक के इंपॉर्टेंट current affairs को कवर किया है। Thank you so much for watching this video.